मुके साहनी जी ने एक महत्पूर्ण निर्दे लिया है बिहार के हित के लिए सन्विधान और लोकतां त्यारच्छन को बचाने के लिए बेरे लिए भी अच्छा नहीं था नाई हमारे छोटे भाईति यसी जी के लिए अच्छा था और उससे हमें भी नुक्सान हुआ और महागटबंदर का भी नुक्सान हुआ था इस प्रकार से राष्ट्य जन्ता दलने महागटबंदन ने इनका सम्मान दिया है लोकसभा की चुनाओं में विधान सभा की चुनाओं में भी हम लोग इनको सम्मान देने का काम करें अल्टिमेटली तो जन्ता नमालिक है हमारे साथ बैठे हैं उनके सामने एक भाजबा का वरिष्ट नेता कहता है कि हमको प्रचंड भाउपत चाहिए चार सो पार कराईए और हम लोग संजिलान को फटम करें महागटबंधन में मुकेश साहरी जी का हम स्वागत करते हैं इन्होंने काफी परिश्रम किया काफी वहरत की अंति पिछला समाज को जोड़ने में उनकी समस्यां को उठाया उनके अधिकार के लिए इनोंने संघर्ष किया और जिस प्रकार से भाजपा के लोगों ने इनके दल को प्रयास किनने का तोर्दे का प्रयास किया वह हम सब लोगोंने देखा रहे तो आज देश में चुनाओं हर जगे हैं लेकिन हम ग्यारेंटी के साथ कह सकते हैं कि जो लोग कल्पना कर रहे हैं और जो लोग नारा लगा रहे हैं चार सो पार का इस बार बिहार की धर्ती उनको धूल चटाने का काम करें और हमने कई बार का है कि बिहार जो है वो चौकाने वारा रिजल्ट देगा हम सब लोग नौजवान हैं पिहार के लिए नया सोचते हैं प्रोग्रेसिव लोग है पॉजितिव लोग है हम लोग के पास विजिए हैं हम लोगों के पास रोड मैप है कि किस तरीके से बिहार को अगे ले जाने का काम करें का हम सब लोग देश के हालात को भी देख रहे हैं जहां तानाशा रविया अपनाया जा रहा है जहां संजिधान परकत्रा है और ताजूब है कई लोग जब हम लोग बोलते थे भाशन में कि भाजपा के लोग जो है संजिधान को खतम करना चाहते हैं लोग तक खत्म करना चाहते हैं इस देश की जो दैवर शिटिटी ए उसको खत्रम करना चाहते है भाशारे और चाहिता का करना चाहते हैं तो कुछ वरिष्टनेता भाजपा के वरिष्ट मंतरी बिहार चरकार के प्रेन कुभार जी उनके सामने वहाजपा का वरिष्ट नेता कहता है कि हमको प्रचंड महुपत चाहिए चार सो पार कराईए और हम लोग संदिधान को खतम कर देए हम लोग ये बताना चाहते है कि किसी माई के लाल में दम नहीं जो हमारे देश का संदिधान को बदल सके लोग तक को छीन सके और जो असली चहरा जो बीजेपी का है वो सब के सामने वो जागर हो चुका है जो असली चहरा जो है वो जागर हो चुका है भाजपा का यानि जो बात हम लोग कहते थे कि संदिधान और लोकतर्द पर खत्रा है आज भाजपा के लोग ही जो है भाशन कर रहे हैं खुल करके बोल रहे हैं कि संदिधान को खतम करना है यह बाबा साब अबेतकर का लिखा सर्विधान जो देश को जोड़ने का काम करता है जहां समाजी क्नाय के साथ-साथ सबका सम्मान है सबका अधिकार दिया गया है और जब सर्विधान खतम हो जाएगा तो लोगतंत्र खतम होगा तो लोगतंत्र खतम होगा तो वोटिंग खतम हो जाएगी जो आप वोट करना चाहते हैं आज चुनते हैं सरकार को इनका असली अजेंडा है कि उससे सबसे खतम हो जाएगा और एक ताना शाही पुरे देश में जो है वो लागू हो जाएगा और कोई पहली बार भाजपा की नेता ने नहीं बोला दक्षिन भारत में भी भाजपा के लोगों ने बोला राजस्थान में भी भाजपा की नेता ने बोला और लगतार ये बिहार में हो रहा है जब लोग जागरुक हो गए जब अधिकार के लिए लगने लगे जब दलितों की पाटियां बनने लगी जब अती पिछडों का पाटियां बनने लगा पिछडों की पाटियां बनने लग गई तो बीजेपी को डड़ हो गया उसलिए चाहते हैं कि सन्विधान को खतम कर दिया गया तो आज बहुत खुशी है कि मुकेश साहनी जी ने आज महागडबंधन जो है उसमें शामिल हुए है और हम सब लोग पुरा राष्ट्री जन्ता दल परिवाग सभी हमारे महागडबंधन के सभी साथ ही इनका हम लोग स्वागत करते हैं और आप लोग सब लोग जान रहें कि आज शामिल हो रहे है ये लेकिन इससे पहले महागडबंधन में हम लोगों ने सीटों का एलान कर दिया है सीटे बता दी गई है कौन सा सीट कॉंग्रेस के खाते में गया और कौन से सीटे जो है लेफ्ट पार्टियों के खाते में गई और कौन कौन लोग कितने कितने सीटों पर लड़ेगा तो आज मुकेश साहनी जी ने एक महतपूर्ण निर्वने लिया है बिहार के हित के लिए सन्विधान और लोकतान त्यारक्शन को बचाने के लिए तो हम लोग इनका स्वागत करते हैं और साथी साथ हमारी भी जिम्मेवारी बनती है कि इनको साथ लेकर के हम चलने का काम करें और इनको भी सम्मान दे तो उसी तर्स पर जैसा आप लोगों के जनकारी में है जैसा महागरबंदन ने ऐलान किया था इसी जगे पर कि 26 सीटे जो है राष्ट्रिय जनता दल चुनाओं लड़ेगी तो हम राष्ट्रिय जनता दल अपने कोटे में से उस 26 सीटों में से हम 3 सीट जो है मुकेश सहाणी जी को हमारे पार्टी का निर्दे हुआ है पार्टी का निर्दे हुआ कि तीन सीटे जो है वो मुकेश साहनी जी को दी जाए राष्ट्य धर्जी का भी निर्दे है और वो तीन सीटे पहला गुबाल गंज है दूसरा जन्जारपूर है और तीसरा जो है मोतिहारी सीट जो है ये फैसला हुआ है कि ये तीन सीटों पर मुकेश साहनी जी की पार्टी चुनाव लड़ा है बहले ही अलग पार्टी हो लेकिन हम सब लोग मिलकर के साथ चुनाव लड़ रहे है यानि चाहे इनके सिंबल पर जो कैंडिगेट हो हम लड़ाई है चाहे लार्टेन पर कोई लड आई है और ये एक मजबूत गडबंदन आगे बिहार के भविश को देखते हुए केवल लोग समाही चुनाव नहीं बलकि आने वाला जो विधान सबाद चुनाव होगा क्योंकि समय तो जादा नहीं रहे गया है और आप लोग सब लोग जान रहे हैं कि दितीजी का तो मन है कभी भी करा लें कभी भी हो सकता है तो हमारा जो गडबंदन केवल लोग सबाद के साथ हमारा गडबंदन विहार के विधान सबाद के लिए भी है और हम लोग मजबूती के साथ बिहार विधान सबाद का भी चुनाव लड़ेंगे और समय भी जो सम्मान की बात लगत मुके साहनी जी करते रहे हैं, तो जिस प्रकार से राष्ट्य जंता दलने, महागर बंधन ने इनका सम्मान दिया है लोग सभा के चुनाओं में, विधान सभा के चुनाओं में भी हम लोग इनको सम्मान देने का काम करेंगे हैं, और जादा कुछ हम नहीं कहेंगे, अब हम चाहेंगे कि मुके साहनी जी जो हैं, आप लोगों के समझ अपने बातों को रखेंगे, और यह जब बात रख लें, तो जो आप लोगों का सवान होगा, शान्ती पूरवक्त आप लोग पूछ सकते हैं। अब हम तो जादा करके सभी नेतागर्ण, हमारे वियर्टी पार्टी के सभी वहिस्त नेतागर्ण, नेतापति पर्श्च हमारे श्री जेशी परसाथ यादव जीक, और तमाम हमारे मीडिया के बंदू हैं, आप सभी को तो बहुत पहुत अधन्यवाद, आज हम लोग बंदर के पाठ हम लोग बने हैं, और निर्मे यही है कि आगे लगाए लगना है, हम लोग हमेशा लागू परसाद यातव जीक, विचार धारा को बानने वाले लोग हैं, गरीब विच्छे समाज में जन्द लिये हैं, अधन्यवाद, आज हम लोगों ने अपनी मुकाम को हासिल किया है, और जो मैं मूर के देखता हूं, तो हजारों समस्या हमारे परिवार में हमारे लोगों के बीच में हैं, उस समस्या को दूर करने के लिए गंबे के आइस और आम जिन्नकी को छोड़कर, मैं बिहार आया, अपने लोगों के लिए लगने लगा, आंदोलन किया, आंदोलन से हमने एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया और आपने देखा कि किस तरीके से हमने संधर्स करने वाले लोग, हम अपने सर उठा के जीने का हमने मिरने लिया था, और आपने देखा कि भाजपाने किस तरीके से हमारे विधायक को खृद लिया, हमारे पाती को तोर दिया, हमारे सहियोग से विहार में सरकार बनाई, उस सरकार से हमें बहार कर दिया, और अब पिछले दो सालों से संधर्स में कर रहा हूं गाँ गाँ में भूम कर अपने लोगों को जाभू कर रहा हूं कि अपने अधिकार के लिए लड़ाई लगिए हमारी लड़ाई है कि जब देश एक है समिधान एक है देश के प्रधान मंत्री एक है तो हमारे साथ अन्या क्यों जब बंगाल में निशाथ समाज के सभी उपजाती चाहे भीद हो बिलदार हो नुनिया हो मला हो चाहे हो तियर हो बनपर हो गोडी हो तमाम निशाथ के सभी उपजाती को आरक्षन हैसी का मिल रहा है आप दिल्ली कई बार उन्होंने वादा किया कि हमारे सरकार बनेगी हमारे साथ कृति है हम आग न्हें ने उनको मदद किया निकिन जब उनकी मजबूरी होता है तो हर तरह की बाते करते हैं जब उनकी समस्या दूर हो जाता है तो भूल जाते हैं कि मला का बेटा का भी कोई समस्या है उसको दूर करेंगे इसलिए हम लोग लड़ाई लग रहे हैं पुरे यूपी बिहार धारखन में अपने लोगों को जागरू किये हर लोगों ने हाथ में गंदा गंदा लेकर संकल्प लिया कि हम अपने आने वारा पीरी के लिए अपने बच्चे के भविस के लिए संधर्स करेंगे जैसे हमारे पुरवज ने कभी इस देश वाजादी दिलाने के लिए संधर्स किया उसी तरीके से संधर्स करेंगे और आज हम भी उसी रास्ते पे चल रहे हैं, हमने बिहार में तमाम हमारे करकूरी ठाकूर जी हो, हमारे लालू परसाद यादब जी हो, स्वार्गे सिरिपासमान जी हो, हमने सब को देखा, अपने लोगों के लिए, अपने हद अधिकार के लिए उन्होंने संगस किया, और मै सभी को और देश के सभी लोगों को ने बीहार का जो जो इटा आएगा, उसमें चौकाने वाला रिजल्ट होगा, और मजबूती से हम लोग लगे, ताकि देश में जो आज खास करके मोधी जी ने हर साल बे दो करो लोगों को रोजगार देने का जो निर्ने लिया था आज कही न कही दो लाग भी नवरी वोनों ने देने का काम नहीं किया आज हमारे लोग परली कर भूम रहे हैं उनको नोपरी नहीं मिल रहा है और खास करके ये कौन लोग है ये H.C.H.T. O.B.C. के लोग अथि पिछणा समाज के लोग है आज हमारे बच्चे बीमार परते हैं तो उसके घर में परिवार के पास पैसा नहीं होता है तो उसको सही हॉस्पिटल में जाके इलाज कराए आज हमारे लोग इलाज के अवहां में बच्चे को दम तोड़ते हो देख लेता है और उसके बच्चे के लिए कुछ नहीं कर पाता है। में परिवर्तन होगा और हम लोग उसके लिए भी तयार है और अगली सरकार हम लोग बनाएंगे इसलिए साथियों मजबूती से हम लोग हक अदिकार के लिए लगाए लगे हैं इंडिया गटवंदन महां गटवंदन के परिवार को में धन्यबाद देता हो कि आपने इससे प अपने जगा दिया तीन लोग सवा सीट पर घ्याइबी पार्टी लड़ेंगे और तीन ही नहीं चालिस सीट हम मांते हैं कि हम लोग मजबूती से लड़ेंगे तो तमाम हमारे महा गटवंदन के तमाम साथी को धन्यबाद देता हो कि इस गटवंदन हम लोग आएं और आग हमें पुरा उमीद था कि ये सवाल जरूर आप करेंगे देखिए दो भाई में आपस में लोग ठोप होता है और हम लोगों को उस समय में जो हुआ वो मेरे लिए भी अच्छा नहीं था ना ही हमारे छोटे भाई तेजस्विंजी के लिए अच्छा था और उससे हमें भी नुक्सान हुआ और महा गटवंदन का भी नुक्सान हुआ था खैर वो बात हो चुका है भीद गया है उस समय में तो सिर्फ हमारे नम्मर ने घोसना हुआ इसके लिए हमने थोरा सा कह सकते कि पुरोध परकट हमने कर दिया था लेकर आप कंप्रा कीजिए liवे हमारे सीमें खंजर्भ कर ये जैन심 सरकार से भार कर दिया जो सरकार हमने बनाया धाgod And Up जबस जरूरी है कि उसको जवाब देने का उनसे बद्रा लेने का और आने वाला समय में जब दो भाई है धर है परिवार है तो थोटा-पोटा नोचोग हुआ उसको हम लोग अभी आने वाले समय में उसको दूर करेंगे आई से कोई सवाल नहीं होगा ना लुपेंदर जी अपने जी अपने होगा अब एक साथ रहेंगे अब वो दिति जी के जैसे नहीं कहेंगे कि मिल जाएंगे और पिर कहींने जाएंगे हम साथ हैं हबेसा साथ रहेंगे अब और कि समय आएगा आप लोगों को को जानकारी देती है जाएगा पार्टी परम में इसमные चर्चा होगा कून सा सीफ पर किलको लगाना है किलको परत दी का ने देंगे और हम लोग पिछला समाज के लोग हैं, निश्य तोर पे हम लोग चुनाप मैदाने में, अब चाले से चाली सी धितने के लिए आए हैं, अब मजबूतिस हम लोग लगाए लगें आती पिछलों को समाज जरक शीद देगे लाई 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 खबंदन में नहीं जाएंगे हमने देल्लिया था आरक्षा नहीं तो गटवंदन नहीं गटवंदन नहीं खोट नहीं और और तो समाज अपने वादय पे लाई के लिए कि आरच्छन नहीं उसी काहब पर हम लोग रहेंगे और निशीत तोर पर धात्वा को गिहार से 40-40 रहाने का दाने का हुआ जिए और जिए तोर पर हमारा रच्छन की नराई है जिए तोर पर हम राउ गांदी जी को नितरुत में देश में सरकार बनाएंगे हम अपनी सरकार बनाएंगे और निशीत तौर पूसमें जो हमारी सरकार होगा तो निशीत तौर पर हिसाथ समास पारख चंदा को बहुत है एक मिनट एक मिनट एक इसरे सवाल एक तरफ से निए इधर के लिए इधर देश्वी जी इधर एक तरह है एक बात उनको भी समझना चाहिए लाल्टेंद का काम क्या है अंदेरे पे उजला करना है है न और कई पार्टी के अलग अलग सिंबल है तीर भी है तो तीर क्यों रखे हो भाई मिसाई कर लो अब फूल तो फूले बना रहा है लोगों को जो फूल है वो तो सबको फूल बना रहा है देश की जनता को तो उसका क्या उप्योग है तो एलीडी का जमाना है इसका जमाना है लेकिन जरा मोधी जी अपने बगल में अपने साथी मानी मुखमती जी से पूछ लेते कि दुनिया खतम हो जाएगी काहला बोलते हैं वो किस बात में बोलते हैं क्योंकि जमाना हाई टेक हो गया है उसी बात पर ना मुखमती जी कहता है फोन उन मत चालू करो फोन पर राता है सब लोग अब थोड़ा दिन में दुनिया खतम हो जाएगा तो सबसे पहले जो उनक को ना समझाना चाहिए उनको तो ये सब बिकार की बातें असल बात क्या थे कल जमूई में परदान मंत्री जी शुरुआत की लेकिन कल परदान मंत्री जी ने एक शब्द भी परिवार बात के खिलाफ नहीं बुला और पहला चरण में जहां भी चुना हो रहा है NDA अलाइंस ने सभी पड़िवार वालों को ही टिकेट दिया है तो परदान मंत्री जी कुछ भी कहते है भाजपा का लोग हम बोलते हैं ना कि गोबर देख करके बुलेगा कि दो खाओ हलुआ है समझे तो परदान मंत्री जी की बात उनके रही लेकिन आपको हमित शाजी से भी पूछना चाहिए और हम पूछना चाहते कि भाईया अभी यह बता दीजें जन्ता को कि परदान मंत्री जी वहला कौन-कौन सा जुमला है फिर पाज में मत बुली आ रहे चुनावी समय में तो जुमले बोले जाते हैं लेकिन उनलोग जुमला बोलता है और हम लोग जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं हम लोग सत्रा माईने आए तो पाँच लाग सरकारी नौकरी हम लोगों ने दिया कल मुक्य मंत्री जी भी कह रहे थे नौकरी का जिक्र कर रहे थे बताओ जो मुक्य मंत्री 2020 में कहता था कहां से पैसा लाएगा असंभव है आज उनको भी हम नौकरी की बात करवा रहे की ने करवा रहे उनके हाथ से दिलवाए की ने दिलवाए निक्ति पत कि छोड़ी ना अब उनका अपना निंदे हम भाई देखे अल्टीमेटली तो जनता नमालिक है किसी को टिकेट देना नहीं देना वो अलग बात है अल्टीमेटली जनता चुनाओ जीत के भेशती है